हेलो दोस्तों, नमस्ते, welcome back to our channel. मैं हूँ श्रीजा। आज की वीडियो में आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ बाल के लिए बहुत ही बढ़िया सा टिप। कौन नहीं चाहता है अपना जो बाल सिल्की रहे और ग्रोथिंग अच्छा रहे, डैंड्रफ ना रहे, तो आप ज़रूर इस टिप को फॉलो कीजिए। बहुत ही हेल्दी हेयर और नेचुरल सिल्की हेयर आपकी होगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ ले रही हूँ कोकोनट ऑयल, नारियल की तेल। ये नारियल तेल प्योर नारियल तेल है ये, तो आपके पास जो भी है आप बाहर से अगर खरीदवाए वो भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने 4 बड़े चम्मच ले रही हूँ। ये जो क्वांटिटी है मेरे बाल के लिए ठीक रहता है। अपना जो बाल के लिए जितना आप ज़रूरत होते हैं तो आप उतना ले लीजिए। इसके साथ साथ मैंने यहाँ ले रही हूँ 1 बड़े चम्मच कैस्टर ऑयल। ये कैस्टर ऑयल होता है, इसको नारियल के तेल में मिलाना है। ये मिलाने के बाद इसको गर्म करना है। गर्म करने के पहले मैंने आपको एक चीज़ दिखाऊंगी। ये ई विटामिन कैप्सूल्स है, ये भी इसमें मिलाना होता है, पर इसमें ना ही इस कैप्सूल को गर्म करने के पहले डालना है या गर्म करने के बाद डालना है। गर्म करके आप हल्का ठंडा होने के बाद ही कैप्सूल इसमें ऐड करना होता है। अब मैं इस तेल को गर्म कर दिए। ये हल्का सा गर्म होने के मतलब ये ठंडा होने के पहले मैं डालूँगी ऑनियन की जूस, थोड़ा सा इसमें ऐड करूँगी। ये डालने से हेयर के लिए बहुत ही अच्छा ग्रोथिंग आते हैं और डैंड्रफ के लिए, ग्रोथिंग के लिए ऑनियन की जो जैसे भी आप ऑनियन को बाल के लिए यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स आता है इसके। तो अब मैंने इसको एक बड़े चम्मच इसमें स्क्वीज़ करके डाल दिया, कपड़ा में डालकर। आप देख सकते हैं। अब ये जो चाहिए तो अपने छन्नी से भी, चाय की छन्नी से भी आप छान सकते हैं, इसको स्क्वीज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इसको जैसे डालूँगी, जो गरम की तेल है हल्का गर्म हो चुका है। ये विटामिन की कैप्सूल एक को मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो ये बिल्कुल अच्छा होता है हेयर के लिए, बालों को सिल्की करने के लिए, जिनको ज़्यादा रफनेस रहता है उनके लिए ये सब टिप बहुत बढ़िया होते हैं। ये सब चीज़ों हमारे घर में हमेशा रहते ही है। ये विटामिन कैप्सूल्स हम लोग का दवाई की दुकान में इजीली मिल जाते हैं। एक बार ला के रखेंगे तो आप यूज़ कर सकते हैं इसको बहुत दिन तक। के साथ साथ और भी आप कुछ बाल को लगा रहे हैं तो आपने इसको महीना में 2 बार यूज कीजिए, नहीं तो इसको आपने हफ्ता में एक बार या 10 दिन का एक बार यूज़ कर सकते हैं। इसको लगाकर आपने सुबह लगा के शाम को धो लीजिए बाल, या रात को लगाकर सुबह धो लीजिए। गुनगुना पानी से ही बाल को धोना होता है। अगर जल्दबाज में होते तो कम से कम 1 घंटा तो लगाकर छोड़ के उसके बाद बाल को धो सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो को रिलेटेड जो भी डाउट्स है आप कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्त परिवार को इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। और अब तक हमारा चैनल को देखते हुए अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अब तक इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।